लाइव न्यूज़ खबर तो पक्की है।
नमस्कार, अभी हमारे पीछे कुछ एस और सीटेट कैंडिडेट दिख रहे होंगे। कल देर रात तक केस हो गया पटना हाईकोर्ट में बिहार शिक्षक नियमावली 2023 नियमावली को लेकर केस किया गया कि नियमावली को रद्द किया जाए। कुछ लोग केस करने वाले हैं, कुछ लोग केस कर दिए हैं। ऐसा आज के न्यूज़पेपर में भी देखने को मिला है कि तीन केस कर दिया गया है पटना हाईकोर्ट में। अभी हमारे साथ फिर से वही बंटी जी है जो कि पूरा बिहार अब इनको जान गया है भैया कि कल इनका बाइट हमने डालने का प्रयास किया, अस्सी हज़ार लोगों ने अपना प्यार दिया अभी तक उस न्यूज़ के ऊपर। तो मैं ये कह सकता हूँ कि पटना हाई कोर्ट में जो केस गया है उसके लेकर शिक्षकों की बहाली काफ़ी लंबी समय तक अब मुझे लग रहा है कि डिले हो सकता है। ये भी एस टी कैंडिडेट है और ये सत्यम जी है जिन्हें तो आप लोग जानते हैं, ये भी जा रहे हैं आज केस करने के लिए। आखिर केस केस क्यों खेलना पड़ रहा है? क्या इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं था बिहार शिक्षक बहाली को आगे बढ़ाने को लेकर? हम सत्यम जी से स्टार्ट करेंगे। सर सत्यम जी, एक बात बतलाइएगा, केस केस खेलने की क्या नौबत आ गई? इससे नहीं लग रहा है आपको कि बहुत लंबा समय डिले होगा? आपको लंबा डिले करना पड़ेगा।
बिहार के अंदर बिहार के अंदर जो समस्या अभी आई है वो समस्या बहुत जनहित की समस्या है और बिहार सरकार के द्वारा जो काला कानून दिया गया है जिसको बोलते हैं चाइनीज बहाली।
हम्म।
चाइनीज बहाली मतलब जिस तरह चाइनीज बल्ब का यूज हम लोग करते हैं दीपावली में और तुरंत फ्यूज हो जाता है, उसी तरह सेम ये नियमावली है, तुरंत कुछ दिन के लिए यूज हुआ फिर फेल कर गया।
तो सरकार तो कह रही है कि इससे वेल एजुकेटेड टीचर बिहार में आएंगे, शिक्षा व्यवस्था में गुणवत्तापूर्ण सुधार होगी।
There is lots of intention and lots of problems is going to be held in education sector. In the Bihar, many problems is going to be held. आज जाकर देखिए कि बिहार के अंदर जो समस्या आई है एजुकेशन की, अब मान के चलिए कि नियोजित शिक्षक को बहाल करेगा, हम लोग भी बहाल करेगा, बोला कि एक फ्रेश बहाली लेकर आए, सिक्स टू एट में एक भी सीट नहीं निकाला। क्या सिक्स टू एट में न्यूज एक भी सीट नहीं निकाला? पहले बात समझिएगा गौर से। सिक्स टू क्या जो नियोजित शिक्षक है उनका जो नियमावली थी उसको भंग किया, उसको बंद किया, उसको बंद नहीं किया, वो भी नियमावली चल रही है। सिक्स टू एट में जो स्थानांतरण है उसको पहले ही कर दिया, क्या उसको बंद किया? नहीं ना बंद किया। तो आप कैसे बोल सकते हैं कि ये फ्रेश बहाली है? आप तो एक तरह का ये मैनिफेस्टो ऐसा लेकर आए हैं कि नियोजित शिक्षक को भी इधर लेकर आए। मान लीजिए कि पचास दस परसेंट का ग्रेस है।
नियोजित शिक्षकों का मैटर क्या है कि उनकी ऐसी नियमावली के अंतर्गत बहाली, एक मिनट सत्यम जी, ऐसे नियमावली के अंतर्गत नियोजित नहीं, मतलब वन मिनट, ऐसे नियमावली के अंतर्गत शिक्षकों की बहाली, नियोजित वाले शिक्षकों की ऐसे नियमावली के अंतर्गत बहाली हुई थी कि उनकी सीट खाली नहीं रह सकती है, वो डेड सीट कहा जाता है।
सर सर एक सेकंड, एक सेकंड सर, एक सेकंड, एक सेकंड सर,
यानी कि, यानी कि नियोजित शिक्षक अगर रिटायर्ड हो जाते हैं तो उनकी सीट खत्म हो जाती है, मर जाती है उनकी सीट, यानी कि खत्म हो जाती है। तो भैया जब सीट उनकी मर गई तो फिर वो कैसे कह रहे हैं कि वो अपने सीट पर फिर प्रमोट होंगे?
आप बताइए कि उन लोग को बुलाया जा रहा है, उस सेवा शर्त को बंद नहीं किया,
नहीं, मैं, मेरा कहने का मतलब कि वो कैसे प्रमोट होंगे अपने सीट पर?
वो सरकार कर रही है। यही तो सरकार का सबसे बड़ा लूप होल है कि मान लीजिए पचास हजार नियोजित शिक्षक अगर आके इसमें बहाल कर जाते हैं तो पचास हजार जो शिक्षक हैं उसका पेमेंट तो ऑलरेडी बिहार सरकार लेगी। अब बिहार सरकार लेगी तो बिहार सरकार के पॉकेट में जाएगा ना वो। और सरकार पूरा बिहार में घूमकर ताबली पीटेगा, हमने दो लाख बहाली दे दिया, दे दिया, दे दिया, लेकिन इसका अंदर का जो लूप होल है ये नहीं समझ में। सिक्स टू एट में एक भी सीट नहीं है। आज बिहार, भारत का संविधान का कौन सा आर्टिकल कहता है, भारत के संविधान का कौन सा आर्टिकल कहता है कि किसी भी समस्या का समाधान अगर जॉब के स्थिति में देखा जाए तो प्रोन्नति के अनुसार हंड्रेड परसेंट सीट भर दिया जाता है।
हंड्रेड परसेंट सीट भर दिया जाता है। कौन सा संविधान कहता है?
बंटी जी से अब हम बात करें, एक मिनट बंटी जी, और आपसे भी बात करेंगे। आप भी सर, आप बड़ी कम बोलते हैं और आप ही से हम जानना चाहेंगे। एक बात बतलाइएगा कि इन कोर्ट केस के लेकर आपको नहीं लग रहा है कि नहीं होना चाहिए था कोर्ट केस? ईमानदारी पूर्वक बताइएगा।
देखिए <clears throat> सर्वप्रथम मैं यही कहूँगा, सरकार नहीं चाह रही थी कि ये बहाली हो और सरकारें चाह रही थी कि ये कोर्ट केस हो। बताइए, हम लोग बेरोजगार आज चार साल दो हज़ार अठारह में सीटेट भी निकाल चुके हैं। अब स्टेट हम लोग दो हज़ार उन्नीस से हैं। तो ये बताइए कि हम लोग क्यों चाहेंगे कि केस करते हैं?
मजबूरी हो गई, मजबूरी हो गई।
मजबूरी ना है जी।
बंटी जी, क्या केस में कब आपकी हेयरिंग होने की संभावना है?
सबसे पहली बात तो विकी गोयल भाई आपके टीम को और आपको हमारे एस टी क्वालिफाइड बंटी के तरफ से और हमारी पूरी टीम के तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद कि आप कवर कर रहे हैं। सीटेट को बहुत अच्छे से कवर किए, बीटेट को बहुत अच्छे से कवर किए और आज हमको फिर आप कवर कर रहे हैं एस को। देखिए, ये नियमावली पे जो केस हुआ है, ये नियमावली पे केस क्यों हुआ, इस, इस, इसके लूप पोल को समझिएगा। इस नियमावली पे केस इसलिए हुआ, इस नियमावली तेईस में बहुत सारे लूप पोल हैं। सबसे बड़ा लूप पोल है जो वो बिहार बीपीएससी है, उसमें भी दो दो एग्जामिनेशन। उसके बाद ये कह रहे हैं ये प्रक्रिया अंतिम नहीं है, ये प्रक्रिया यहाँ से प्रारंभ है।
प्रारंभ है,
प्रारंभ इन द सेंस, अब सुनिए, प्रारंभ है तो प्रारंभ का मतलब है कि ये प्रक्रिया बहुत लंबी जाएगी।
वही नहीं है।
आरंभ है, प्रचंड है, वही वाला बात है।
ये आप जो आप समझिए, ये बिहार के उन सारे अभ्यर्थियों को आपके चैनल के माध्यम से ये मैं कहना चाहता हूँ, ये प्रारंभ है। ये
भैया भैया शिक्षा विभाग के लोग भी देखते हैं, तो इसीलिए सोच समझ कर कहीं आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई ना कर दिया जाए। ऐसे भी सरकार बोल रही है कि कानूनी कार्रवाई हम सारे लोगों पे करेंगे जो शिक्षक बहाली के
देखिए, देखिए एक बात, एक बात, सुनिए, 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 सुनिए ना, ऐसे भी कानूनी कार्रवाई इन्होंने कई बार हम लोग के साथ, सुनिए
जेल जाने के तैयार रहिए।
इससे बड़ा कार्रवाई क्या करे सरकार?
ना, क्या कार्रवाई हो गया, हम लोग को तो सजाए काला पानी दिया, नौकरी से हम लोग को बाहर कर दिया।
इससे बड़ा सरकार क्या खड़ा करे?
स्टेट 19 में फ्रेश नोटिफिकेशन, 55 मिनट का प्रेस कॉन्फ्रेंस, 12 मार्च का रिजल्ट, 21 जून का फिर रिजल्ट, फिर 26 का लेटर, फिर 29 का एक नया डाटा, यही सब तो आज तक होता रहा। गिरवल दयार का रिपोर्ट, आनंद किशोर जी का लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस, आखिर क्या हुआ, मिला अंतिम में क्या? बारह बारह M L A M L C से हमने मिला, शिक्षा मंत्री से नियमावली देखिए हंड्रेड परसेंट ये सरकार इसमें फंसेगी, अपने ही बनाए हुए जाल में फंसेगी।
क्या नियमावली रद्द हो सकती है आपके केस के मुताबिक?
मैं आपको बता रहा हूं, इसमें जो मेंशन आउट है, 2006 का नियमावली का मेंशन है, 2008 नियमावली का मेंशन, 2012 नियमावली का मेंशन है, 2012 बिहार गजट का मेंशन है, स्टेट उन्नीस का नोटिफिकेशन का मेंशन है, 2020 का नियमावली है, 2023 के बीपीएससी के क्या क्या लूप पोल है, उसको सारे बिंदु और को क्रमशः सजाया गया है। 220 पेज का कहीं ना कहीं हमने पूरा ड्राफ्ट है, इसमें इस ड्राफ्ट में एक एक पॉइंट को उजागर किया गया और हमारे जो वकील साहब इस केस को लड़ रहे हैं बहुत ही तरीके से लड़ेंगे। और पूरा बिहार को आपके चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहता हूं, ये लड़ाई सिर्फ बंटी कुमार की लड़ाई नहीं है, अश्विनी कुमार की लड़ाई नहीं है, सत्यम भाई की लड़ाई नहीं, ये लड़ाई पूरे बिहार के अभ्यर्थियों की लड़ाई है। इस लड़ाई को हम लोग अगर प्रारंभ किए हैं तो अंतिम पायदान तक हम लोग पहुंचाएंगे और माननीय उच्च न्यायालय पे हमको पूरा भरोसा है, क्योंकि हम लोग देखिए आज तक जितना भी लड़ाई लड़े सड़क पे लड़े।
देखिए आप दोनों धुरंधर माने जाते हैं, ये आप एस टी के हैं, आपको पूरा बिहार जानता है, इनको भी पूरा सीटेट के अंतर्गत पूरा बिहार जानता है। क्या सत्यम भाई आप अब क्या नौबत आ गई कि अब आप केस करने जा रहे हैं? एक केस से के मुताबिक भी ये हो सकती थी, अगर एक केस सही प्रकार से लड़ा जाए तो उससे जब हो सकती है, नहीं नहीं तो
बात यहाँ एस की है, बात यहाँ एस टी कागज लगाएं, हाँ। अपना मेरा हम अपना लड़ाई लड़े हैं आज तक प्राथमिक विज्ञप्ति के लिए, सीटेट के लिए।
यानी सीटेट।
हाँ। और मेरी प्राथमिक विज्ञप्ति में जो मेरे भाई हैं, बड़े भाई तो लड़ रहे हैं, इनका तो मैं साथ दे रहा हूं, ठीक है आप लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन मेरे साथ जो लड़ाई लड़ रहे हैं आज तक सीना गर्व से ठोक कर कहते हैं, सत्यम कुमार मैं ठोक कर कहते हैं कि जो भरोसा 2019 दिसंबर के बाद आप लोगों ने दिखाया है वो भरोसा आज भी कायम रखेंगे। और जो काम हम करते हैं आज लगभग तीन साल चार साल हो गया लगभग, उस चार साल में प्रतिदिन की लड़ाई मेरी लगती है कि पहले दिन की लड़ाई है। और इस लड़ाई में हमारा एक ही मकसद था, ज्यादा से ज्यादा लोगों को रोजगार मिले, ज्यादा से ज्यादा लोग का ये हो। आज तक कोई केस नहीं ओपन होने दिए, आज तक कोई हाई कोर्ट के कोई केस नहीं ओपन होने दिए, अपने ताकत लगाकर आप लोग के माध्यम से भी और आपके माध्यम से भी आज तक कोई केस ओपन नहीं हुआ। हम लोग का एक ही विषय था कि हम लोग का नोटिफिकेशन आ जाए, लेकिन सरकार ऐसा ऐसा लूप होल ढूंढा है, आखिर नियोजित शिक्षक चार लाख दस हजार जो है, चार लाख दस हजार जो है कंप्लीट कर लें, अस्सी हजार सीट पर कैसे आ सकते हैं, राजकर्मी कैसे बन सकते हैं?
हाँ जी जी, यानी कि इस कहने का मतलब हुआ कि जितने भी नियोजित शिक्षक हैं केवल वही जब आ जाएंगे तो फ्रेश वाले का क्या होगा?
फिर भी चार लाख दस हजार नियोजित शिक्षक वो अस्सी हजार बहाली पर कैसे आ सकते हैं, हमको ये बता दीजिए। हमारा एक ही सौ क्वेश्चन के एक उत्तर कि आपको बोलता है कि हम राजकर्मी बनाएंगे, जब आपको मौका दे रहा है तो चार लाख दस हजार शिक्षक जो नियोजित हैं वो अस्सी हजार सीट पर कैसे आ सकते हैं? आखिर कौन सा सरकार के पास एजेंडा है कि चार लाख दस हजार को अस्सी हजार
मतलब समंदर के पानी नाला में कैसे शामिल हो सकता है, वही बात हो गई।
हाँ कैसे शामिल हो सकता है? यही बात है। तो अब देखिए लूपहोल ढूंढना बताना स्टार्ट करेंगे तो आज भी बिहार के प्राथमिक विज्ञप्ति वाले जितने सारे भाई अभी तक जो प्यार दिए हैं, जो ताकत दिए हैं, उस ताकत को मैं खोना नहीं चाहता हूं। आज सब कोई बैठ के जीएस जी के पढ़ रहा है और मैं पूरे धूप में एडवोकेट एडवोकेट और हाई कोर्ट में घूम रहा हूं, इसलिए घूम रहा हूं ताकि कैंसिल करा के रहूंगा।
चलिए एक प्रश्न और है सर, लोग पूछ रहे हैं हमसे कि क्या सर अभी अब पढ़ाई किया जाए या छोड़ दिया जाए, एक बात आप लोग बताइएगा सर।
देखिए मेरे बिहार के जो हमारे भाई बंधु हैं, जो हमारे साथी हैं, मैं उन सारे साथियों से कहूंगा कि पढ़ाई आप ड्रॉप मत कीजिए।
जनरल कंपटीशन के लिए पढ़ना चाहते हैं तो क्या?
ये संवैधानिक दायरे की लड़ाई है, ये हाईकोर्ट के पटल की लड़ाई है। इस न्यायिक प्रक्रिया में हो सकता है डिले, चार साल जिस तरह से हमारा डिले हुआ, हो सकता है कि छः महीने और डिले हो जाए, लेकिन सरकार की जो नीति है, खास करके नीतीश कुमार की जो नाम में जो उनका अल्फ़ाबेट लगा हुआ है नीति, उनकी नीति क्लियर नहीं है भाई। इसी नीति के खिलाफ में हम लोग कहीं ना कहीं हाईकोर्ट में केस दायर किए और इसी नीति का हमको जवाब चाहिए, जस्टिफिकेशन चाहिए। 2007 एकदम पढ़ना चाहिए, एकदम पढ़ना चाहिए, क्योंकि शिक्षक का मांग ही होता है, शिक्षक का प्रारूप ही होता है कि पढ़ना और पढ़ाना।
पढ़ना चाहिए या नहीं? बंटी जी। देखिए ये ये एक बड़ी प्रश्न था आप लोग का कि सर पढ़े या ना पढ़े। मेरे पास हजारों की तादाद में कॉल आई है कि सर पढ़े या ना पढ़े, पढ़े तो क्या पढ़े, पढ़े या ना पढ़े, अगर पढ़े तो क्या पढ़े।
एनसीटी का एक रूल्स एंड रेगुलेशंस है कि जब आप बीएड कर लेते हैं, सीटेट कर लेते हैं या एस्टेट कर लेते हैं, तो आप मास्टर बनने के लिए एलिजिबल हैं। एक विधायक जी कहे थे कि पीएचडी कर लेने से कोई थोड़ा प्रोफेसर बन जाता है, उसका टर्म्स एंड कंडीशन है। उसी तरह से, ठीक उसी तरह से बीएड कैला पर कोई प्रोफेसर नहीं बनता है, लेकिन जो सीटेट कर जाता है, एस्टेट कर जाता है, तो मास्टर और प्रोफेसर के रूप में तैयार हो जाता है। तो मैं समझा देता हूं, फिर जब एस्टेट और सीटेट हो चुका तो फिर ये कौन सा बीपीएससी का बहाली लेकर आ रहा है जिसमें कोई मास्टर का सिलेबस नहीं है, अलीगल है। आप जानते होंगे, इस माध्यम से मैं बता रहा हूं कि आप जानते होंगे बीपीएससी की जो सिलेबस है वो कौन सा वैसा सिलेबस में जो बात है जो शिक्षक बहाली के लिए है। शिक्षक बहाली के लिए सीडीपी होता है, ऐसा कोई सिलेबस भी नहीं है। ये तो हम लोगों पर थोप रही है एग्जाम। मान लीजिए कि आज कोई एग्जामिनेशन सब कोई लड़ाई लड़ रहा है, लड़ रहा है, सरकार एक दिन आके कह दे कि नहीं, जितने नियोजित शिक्षक है, जितने बीपीएससी सब सबको यहाँ है, सबको फिर से हम नियोजित कर देते हैं, सबको आप लोग को यूपीएससी देना पड़ेगा, तब आप लोग को मानेंगे कि हाँ आप लोग शिक्षक हैं। पहले से भी तो कितना सारा एग्जाम ले चुका है, दक्षता परीक्षा, ये परीक्षा, वो परीक्षा, अब आपको कह रहा है कि बीपीएससी लेने के
आप थोड़ा बंटी जी थोड़ा आगे आइएगा। बंटी जी, बंटी जी नहीं, एक मिनट, एक मिनट सत्यम जी, बंटी जी थोड़ा आप आगे आइए। मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहूँगा, बुरा मत मानिएगा।
जी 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 एकदम निश्चित तौर पे।
बहुत लोगों का कहना है कि बहाली फसाओ गैंग है।
जी जी
देखिए, बहाली फसाओ गैंग, ये लोग केवल पैसा उगाही करने के लिए ऐसा काम करता है। नियोजित वाले भी शायद कुछ लोग होंगे जो आपको सपोर्ट कर रहे होंगे, कुछ लोग गाली भी दे रहे होंगे कि ये सब है केवल पैसा कमाने का एक धंधा। इसके बारे में अगर कोई आपके पास स्पष्टीकरण सही जानकारी है तो मैं ऐसे दे
जी जी सबसे पहली बात तो मैं पूरे अभ्यर्थियों समाज को कहना चाहूँगा, कोई भी अभ्यर्थी पैसा नहीं दिया है और ये केस जो मैं लड़ रहा हूँ अपने दम पे लड़ा हूँ। पूरा जो फंडिंग है, मोटा रकम, और हाई कोर्ट में जब केस होता है, एक सेकंड, जब हाई कोर्ट में केस होता है उसमें बहुत हैवी रकम लगता है। मेरे फैमिली ने हमको सपोर्ट किया है और मैं इस लड़ाई को अपने दम पे लड़ूंगा और इस लड़ाई को अंतिम प्रारूप तक लेके जाऊंगा, मैं इसलिए क्या बोल रहा हूं। और यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं कि ये गिरोह हैं, तो मैं उससे पूछना चाहता हूं, सबसे पहले जाके माननीय नीतीश कुमार जी से पूछे, सबसे पहले बीपीएससी के चेयरमैन से पूछे अतुल प्रसाद जी से कि उनका डेडलाइन क्लियर है।
और सबसे पहले जो हमारे शिक्षा मंत्री हैं उनका स्टेटमेंट को क्लियर करे, स्टेटमेंट को ऑन रिकॉर्ड करे, क्योंकि वो बोलते हैं कुछ, करते हैं कुछ। आज इन्हीं की सरकार थी, इन्हीं की सरकार ने चार साल हम लोग को गिरफ्त में रखा, कभी ये नहीं बोला, हमने दर्जनों विधायक को ज्ञापन लगाया, उसने कभी ये नहीं बोला कि आपको कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन पैटर्न में आपको जाना होगा। इनकी ही सरकार ने हम लोग को बीपीएससी के माध्यम से लाया और बीपीएससी में भी वो माध्यम लाया कि ये अंतिम प्रक्रिया नहीं है, ये प्रक्रिया और लंबी जाएगी। तो मैं पूछना चाहता हूँ कि ये अंतिम प्रक्रिया कब तक पूरी होगी?
जी जी।
आप प्रधानमंत्री बन जाइएगा, तेजस्वी जी मुख्यमंत्री बन जाइएगा, तब प्रक्रिया तब अंतिम होगी? नहीं, ये प्रक्रिया हमको अब जो है, देखिए एक बात एक बात सुन लीजिए।
एक आईएएस का ए, एक एक मिनट सर, एक मिनट जी जी अवंती जी, एक आईएएस का मेरे पास कॉल आया देर कल शाम में, रात में, आईएएस का, जो वाकई में शिक्षा विभाग से जुड़े हुए हैं, मैं नाम किसी का नहीं बता सकता हूँ, समझने वाले व्यक्ति समझ रहे होंगे मैं किसके बारे में बोल रहा हूँ।
जी जी जी, कोई दिक्कत समझ गए, जी जी।
उनका कॉल आया मेरे पास कि देखो अभी बहाली में देरी हो सकती है, थोड़ा बहुत कुछ समझाने का मैं प्रयास किए, तो मुझे एक ही चीज़ उनके सारे बातों से निचोड़ समझ में के आया कि बहाली में अभी लंबा समय, कहा जा रहा था कि 24 घंटा में विज्ञप्ति आ रही है, नोटिफिकेशन आ रही है, हमने भी चला चलाया था न्यूज़, और जस्ट ही थोड़ा देर बाद एक मालूम चलता है मैसेज क्या कि बीपीएससी और शिक्षा विभाग में फिर से बैठक बैठक होगी, हफ्ता दो हफ्ता लग सकता है।
अरे अरे हम आपको दिखाते हैं।
और आईएएस की बात से हमें यही चीज़ सर समझ में आया, जो शिक्षा विभाग और बीपीएससी और आईएएस के तीनों से निचोड़ में कि लंबा समय लग सकता है, और तीसरी तरफ केस हो गई, तो मुझे लग रहा है कि बहाली अब छोड़ देना चाहिए, बहाली से भूल जाना चाहिए।
आप जी, अब अब मैं बता रहा हूँ, अब अब सुनिए सुनिए, नहीं नहीं नहीं, सुनिए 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 सुनिए, ये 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 बात, ये जो बात आपने बोला ना, जब हम अपने सीनियर एडवोकेट के पास पहुंचे और सीनियर एडवोकेट से मैंने बहुत तफ्तीश किया है, तब जाके मैं कोर्ट केस फाइल किया हूं। उसमें कई सारे ऐसे लूप पोल हैं। ये आप समझ लीजिए, बिहार सरकार इस लूप पोल को सुधार करेगी, सुधार उनको करनी पड़ेगी। और सुधार इस तरीके से नहीं कि आप रोड पे आंदोलन करिएगा, लाठी चार्जेस होंगे, वहां पे सुधार होगा, वो न्यायिक प्रक्रिया होता है। कोई भी नियमावली जब आता है तो उसको संशोधित करने का अधिकार और हक कहीं ना कहीं कैबिनेट को होता है, और वो हक कहीं ना कहीं माननीय उच्च न्यायालय के माध्यम से होता है। इस बात को समझ लीजिए, वहाँ थेथरही नहीं चलती है, वहाँ डॉक्यूमेंट चलता है, ड्राफ्ट चलता है, वहाँ डॉक्यूमेंट के वो सारे आर्टिकल चलते हैं। और बिहार के उनतीसों जिला के अभ्यर्थियों अभ्यर्थियों को मैं कहना चाहूंगा, उसी के प्रारूप के बिहाफ में ये केस हुआ है। उस केस में कई सारे, एक सेकंड, केस में कई सारे वहां पे लूप पोल हैं, उस लूप को केंद्रित किया गया है, उस पर चर्चा परिचर्चा इनको करना पड़ेगा, अनुशंसा तो इनको करना ही पड़ेगा। और इसी
मैं मान के चलूं कि रद्द हो रही है,
अब ये सरकार डिसाइड करेगी।
मैं मान के चलूं कि और नहीं नहीं नहीं
ये मान मानना क्या है?
ये ये
नहीं सत्यम जी, सत्यम जी, क्या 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 स्टूडेंट, हाँ
मानना क्या है? मानना क्या है इसमें? रद्द होना ही हम बता रहे हैं पॉइंट। बता दीजिए काला कोट रद्द करा देते हैं हम।
हाँ,
एक मास्टर से बड़ा कोई जज होता है, वकील होता है, डीएम होता है। एक वही मास्टर जो है वकील भी बनाता है, जज भी बनाता है, डीएम भी बनाता है, कलेक्टर डॉक्टर साहब बनाता है।
सृष्टि निर्माता ही कहा गया है।
अब सुनिए, ज़्यादा बोलने पर सरकार को हम कहेंगे मजबूर मत कीजिए आप। जब आप नियोजित शिक्षक को पचास हज़ार लेकर चल रहे हैं, आप ग्रेस मार्क्स दे रहे हैं, और साथ साथ ये भी कहेंगे कि उन लोगों को आप अंदर से बुलाकर और जिस तरह से बहाली को फंसाए हैं, ये किसने न्योता दिया है? आखिर तीन महीना पब्लिक डोमेन में रखा जाता है नियमावली को। बात गौर से समझिएगा, प्रधान शिक्षक की आखिर नियमावली कैंसिल क्यों हुई? क्या सरकार ने बुलाकर किसी को राय लिया? बोलो बोलिए कि हाँ लिया, बोलिए।
एकदम सवाल सवाल ही नहीं उठता।
सब कोई कहता कि लिया, मान लिया लिया।
इसी त्रुटि की वजह से।
तो फिर एक लेटरवा जो दीपक कुमार निकाले थे कि अगर कोई संगठन शिक्षक समाज अगर आंदोलन करेगी चाहे केस करेगी उसके ऊपर उचित से उचित कार्रवाई करेंगे। शायद एक सौ साठ बट्टा कुछ था लेटर संख्या। अब बताइए तो वो लव लेटर क्यों निकाले थे? क्या तीन महीना नियमावली के आते हुए हुआ? नहीं ना हुआ। वो लेटर आखिर क्यों निकला? हमारा पूछना वो लेटर क्यों निकला? वो लेटर नहीं निकलना चाहिए था। रद्द ही करेगा बाबा, हाई कोर्ट ने इस नियमावली के थ्रू इस चीज को रद्द ही करेगा, क्योंकि वो लव लेटर बहुत बड़ा लेटर है। उस लेटर के माध्यम से बता देते हैं कि आपको सारे भाई को, चाहे हमारे बीएड वाले भाई हों, एनआईओएस डीएलएड वाले भाई हों, डीएलएड वाले भाई हों, क्योंकि 22 अगस्त के जो आंदोलन हुआ था वहां पर डाकबंगला चौराहे पे, वहां पर कोई सर्टिफिकेट देकर आंदोलन करने नहीं आया था। सारे वर्ग के लोग, बिहार के सारे वर्ग के लोग आंदोलन करने जो आए थे वो सर्टिफिकेट लेकर नहीं आए थे।
जी जी।
आपको रोजगार देनी होगी। चाहे आप कल बताए, कल भी तो आए थे आनंद किशोर सचिवालय में, कल उनको देखे, बोले तो दिखा देते फोटो तो सब चीज, अध्यक्ष की गाड़ी लगा हुआ था। तो हम कहते हैं हमको सब पता है, हमको सब पता है कि बीच में दो तीन गो स्टेट होगा, दो तीन गो स्टेट होगा, एगो स्टेट में खाली कमर्स का नहीं होगा, दो तीन गो स्टेट होगा।
अभी टेन प्लस टू
हम बता रहे हैं भैया, आप फारसी के, उर्दू के, अथी के, बांग्ला के आप स्टेट ले रहे हैं, संस्कृत के, तो म्यूजिक के, आज तक कोई देश के आजादी के बाद पचहत्तर साल हो गए कोई स्टेट हुआ है? ओमे बहाली आया है, बताइए ना कितना कितना बहाली आया है। तो क्या बहाल करेंगे? जो यहाँ के मंत्री जी हैं किसको बहाल करेंगे? अपने संबंधी को डायरेक्ट बहाली करेंगे? अरे ये तो मजाक बना कर रख दिया है सरकार। सात सब्जेक्ट में पांच छह सब्जेक्ट में स्टेट हुआ, आ सत्ताईस सब्जेक्ट में कि चौंतीस सब्जेक्ट में निकला है बहाली। हम तो कहते हैं कि आप अपना एजेंडा पहले ठीक कीजिए कि सरकार कैसे लड़कों को, लोगों को नौकरी देगी। आपका एजेंडा है नौकरी देना या बहाली फंसाने के लिए आप तो खुद पेच मार दिए। सारे शिक्षक समूह को लड़वाना चाहते हैं आप। क्या हम बुड़बक हैं?
सही बात।
हैं? हम लोग शिक्षक हैं, आप नेता हैं तो हम लोग नेता बनाते हैं, हम लोग डॉक्टर बनाते हैं, कलेक्टर बनाते हैं, जज बनाते हैं। धरती पर एक स्क्वायर फीट में अगर एक शिक्षक है तो जान लीजिए कि कोई धरती का निर्माता वही है। चौसठ सौ किलोमीटर के रेडियस में।
जी बंटी जी, आप थोड़ा इधर आइए। कोई मैसेज बिहार के युवाओं के लिए आप तीनों से मैं जानना चाहूँगा, कोई मैसेज बिहार के युवाओं के लिए जो आप देना चाह रहे हो पूरे बिहार, क्योंकि पूरा बिहार अभी आपको देख रहा है और पूरा बिहार आपको पहचान भी रहा है, आप लोग एक उभरता हुआ चेहरा है, तो क्या कहना चाहेंगे बिहार के युवाओं के लिए जो वाल बहुत लोग हताश है। कुछ लोग तो ऐसे हमें पूछ रहे थे कि सर अब हम इतना डिप्रेशन में चल गए हैं कि कुछ भी कर सकते हैं। इसका मतलब आप समझ रहे होंगे। तो उनके लिए अगर कोई मैसेज हो, आपके छोटे ही भाई होंगे, बड़े भाई होंगे, बहन होंगे, छोटे बहन, बड़ी बहन, जो भी हो, मैसेज दीजिए।
सबसे पहली बात उन सारे साथियों से, मेरे छोटे भाई बहनों से भी कहना चाहूँगा, आपके हक और अधिकार की लड़ाई मैं पटना के लेवल से शुरू कर दिया हूँ। ये लड़ाई रुकेगी नहीं। ये जिस तरह से सरकार बोली कि ये अंतिम प्रारूप नहीं है, ये प्रारूप बहुत लंबी जाएगी, उसी के तहत आपके चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहूँगा, आपके हक और अधिकार की लड़ाई के लेके हम लोग आवाज़ उठा चुके हैं। कोर्ट केस फाइल हो चुका है। ये कोर्ट केस फाइल में सरकार के कई सारे लूप पोल हैं। दो हज़ार दो सौ बीस पेज का कहीं ना कहीं डोजियर है, इस बात को समझिए। सारे नियमावली पे अब तक इन्होंने जितना बहाली किया है उसका टोटल डॉक्यूमेंट्स एक एक पॉइंट को रखा गया है। सरकार
वकील साहब क्या बोले आपको ये मैसेज?
सर का कहना है कि केस हम जीत रहे हैं,
जीत रहे हैं।
जीत रहे हैं।
केस हम जीत रहे हैं।
चलिए आप जीत गए। आप आप जो आज केस करने जा रहे हैं, आप कौन से वकील के रखे हैं?
वकील अभी नाम कैसे बता दें,
अच्छा, कहीं सरकार उसे मिली भगत ना कर ले रातों रात।
कैसे नाम बता दें?
अच्छा,
अब ये तो वही चीज हो गया ना कि जैसे नाम बताए थे शिक्षा मंत्री जी की आ रहा है अगला दिन एजुकेशन नियमावली, अब पता चला अगला दिन उनका विधानसभा में क्या कर दिए थे, याद है ना, याद है ना?
हाँ हाँ, नीतीश कुमार खचार दिए थे।
तो यहाँ नाम कैसे बता दें? हम लोग काम कर रहे हैं, बड़े भाई हैं, कुछ हमको मदद मिलेगा, मदद मांगेंगे, लेकिन केस तो तगड़ा होगा, तगड़ा होगा और इसको हम रद्द करने जा रहे हैं नियमावली को, ये निश्चित है, क्योंकि बिहार के हित में नहीं है। अगर मानते हैं ठीक है, हम बर्दाश्त कर लेते, केस बर्दाश्त कर लेते, केवल नियोजित शिक्षक नहीं आते, केस बर्दाश्त कर लेते, बीच में सीडीपी के सिलेबस रहता, सारा चीज हम बर्दाश्त कर लेते, हम लोग केस नहीं करते। लेकिन इतना बड़ा बड़ा लूपहोल जो दिया है ना, जो बाहर से लोगों को बुलाया है, पेमेंट घोटाला है इसमें, सारा चीज घोटाला है। अभी तो बताने लगेंगे तो दो तीन दिन लग जाएगा, इस पर हम बोलते अथी हो जाए, बोलते बोलते लग जाएगा, हमारा पॉइंट खत्म नहीं होगा। बहुत बड़ा लूपहोल है। अब हम लोग शिक्षक हैं, हम लोग मूर्ख नहीं ना है कि हमको सरकार लड़वा देगी।
थोड़ी कोई स्टैंड
हैं?
एक चीज, एक चीज, एक चीज और कहना चाहेंगे, सत्यम भाई ने बहुत बात रखा है, बहुत बात कहा है, और मैं भी कहूँगा कि जितने सारे सीटेड बीटेड की भी बहुत सारे साथी हमको भी मैसेज किए थे, मैं उनसे कहना चाहूँगा ये लड़ाई एसटीईटी की लड़ाई है जरूर, लेकिन सारे शिक्षकों की लड़ाई है।
जी, इधर थोड़ा आगे बढ़ जाइए, थोड़ा आगे बढ़ जाइए सर।
ये जो केट कोर्ट केस फाइल हुआ है उसमें टोटल डॉक्यूमेंटेशन मैंने लगाया है और टोटल डॉक्यूमेंटेशन में सारा ऐसा पॉइंट सब रखा गया है। अभी तो अभी कुछ हम ज़्यादा नहीं बोलेंगे, लेकिन केस में बहुत ही ज़बरदस्त ड्राफ्ट हुआ है, इस बात को समझिएगा। और मैं उन हेयरिंग तो अभी केस
हेयरिंग कब है?
अभी तो क्लोज
हेयरिंग के कोई अभी डेट वेट नहीं है।
चढ़ने के बाद अभी तो निश्चित
अभी तो मैंने छुट्टी पर है अभी तो।
हाँ, तो गर्मी को छुट्टी भी होने वाला है, इसका मतलब है।
हो सकता है, हो सकता है इस बीच में भी हो सकता है, ऐसा कोई इशू नहीं है। केस जब लिस्टिंग हो गया तो वो कभी भी हो सकता है।
मैसेज मिलेगा तो उसे।
और मैं आपको कहना चाहूँगा, मैं आपको ये कहना चाहूँगा, मैं, मैं कहना ये चाहूँगा, कोई भी अभ्यर्थी अपने आप को डिप्रेस नहीं करें।
जब बात बिहार की है,
अपनी ऊर्जा को मजबूती के साथ बढ़ाए रखें, अपनी ताकत को संजोएं, कोई गलत कदम नहीं उठाएं, क्योंकि आपके बड़े भाई ने आवाज़ उठा दिया है।
प्राथमिक विज्ञप्ति के लिए हम खड़ा हैं, किसी को गलत कदम उठाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सबका भाई बैठा हुआ है पटना में, सबका भाई बैठा हुआ है विक्की गोयल पटना में।
सत्यम।
आवाज उठाने की जरूरत नहीं है और डरने की जरूरत नहीं है। उतना दिन हम लोग मार खाए, जेल गए, हम सारे हमारे सदस्य लोग जो थे हमारे साथ जो काम किए जेल गए, बिहार के विद्यार्थी गए, साथ साथ जो जो लोग गए उन सारे भाइयों को डरने की जरूरत नहीं है, उन लोग फिर से आपके साथ खड़ा है। और साथ साथ बिहार के अंदर जो समस्या आएगी शिक्षा व्यवस्था से लेकर, हम लड़ेंगे, ताकत लगा के लड़ेंगे, लड़ेंगे। जय हिंद, जय भारत।
जी बंटी जी, आप भी कुछ।
मैं उन सारे साथियों से कहूंगा, आप तैयारी कर रहे हैं, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है और ये न्यायिक प्रक्रिया में हम लोग गए हैं, निश्चित तौर पे हम जीतेंगे और जीतेंगे ही नहीं, सरकार को हर मोड़ पे हम लोग हराए हैं। कहीं ना कहीं सरकार इस बार नियमावली में कहीं ना कहीं हो सकता है नियमावली में संशोधन करके आप सारे अभ्यर्थियों के लिए एक बहुत बड़ा निर्णय आने वाला है। इस बात, इसी उम्मीद के साथ इस लड़ाई को हम आगे तक जारी रखेंगे। जी बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जी आप
ई केस से बहुत भला होने वाला है, इससे अधिक से अधिक विद्यार्थियों को मतलब जॉब मिलेगी और ये माने अभ्यर्थी कम पड़ जाएंगे।
जी ठीक है सर। देखिए <clears throat> तमाम 2023 नियमावली जब से आई है तब से बहुत ज़्यादा विवाद चल रहा है। कुछ लोग कह रहे थे कि आंदोलन कीजिए, कुछ लोग कह रहे थे कि कोर्ट केस कीजिए, तो कुछ लोग कह रहे थे कि भैया अच्छा नियमावली है, वेल एजुकेटेड शिक्षक बिहार में आएंगे, बिहार में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा बिहार के नौनिहाल गरीब बच्चों को मिल पाएगी, ऐसा कहा जा रहा था। लेकिन सिलेबस आते ही भूचाल मच गया पूरे बिहार में और तमाम लोग सीटेट बीटेट एस्टेट जितने भी स्टूडेंट हैं सारे लोग भैया केसा केसी में उलझ गए हैं। तीन केस हो चुका है पटना हाईकोर्ट में। मैं बताना चाहूँगा आज सत्यम यानी कि सीटेट संघ के तरफ से फिर केस करने के लिए लोग जा रहा है, यानी कि एस टी की तरफ से तीन तीन केस हो गया है जहां तक मुझे जानकारी मिली है। उसके बाद आज सीटी सीटेट की तरफ से भी केस करने के लिए लोग जा रहा है। अब आप खुद समझ रहे होंगे कि बिहार के शिक्षा व्यवस्था कहाँ जा रही है, क्या सिचुएशन होने वाली है, आगे कितना दिनों तक डिले रह सकता है शिक्षा व्यवस्था, या फिर कब तक बहालियाँ आगे होगी। अपना अपना विचार कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। विशेष जानकारी के लिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कहा क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब करके जुड़ जाना, लाइक कर देना और तमाम दोस्तों के यहाँ फॉरवर्ड कर देना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, have a nice day, take care, bye bye. और एक चीज़ कहूँगा, शेयर जरूर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद, जय हिंद।
लाइव News, खबर तो पक्की है।